भारती जंदा पार्टी ने बालागार जले की लांजी और बही अर बही बही जर्वशीट से जहां दो बार के विधायक भगात शिंग नेतां को पार्टी ने उम्मिद्वार बनाया तो बही लांजी शित पर भाजपा ने बहुत बढ़ा दाव खेला है पार्टी ने यहाँ पर पिछले चुनाओं में टिकट नहीं मिलने से नाराज होकर इस्थिपा देने वाले राजकुमार कर्राहे पर भरोसा किया है उन्हें अपना अधिकरत उम्मीदवार घोशीत कर दिया है कर्राहे ने टिकट मिलने से कुछ देर पहले ही आम आदमी पार्टी का दामन छोड़ दिया इसे लेकर छेतर के पूर विधायक रमेज भटेरे ने सोसल मिडिया के जरिये पार्टी के सर्व मानने नेताओ के प्रती नाराजगी जाहिर करते हुए विरोध की चिंगारी फूग दी है वही रमेज भटेरे के नेतरत्व में पार्टी में कारे कर रहे नेताओं और कारे करताओं में भी सीट पर किये गए बदलाओ के बाद बिरोधिश्व अरगुंजने लगे है पार्टी के निरने पर मद्द प्रदेश शासन के राज्य मंतरी रामफिशो नानो कावरे ने प्रतिक्रिय अव्यक्त की है हलांकि उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया में इसे केंद्री चुनाओ समीती का निरने बताया है जिन विधान सबा को हमने पिछले चुनाओं में हा रहे हैं उन विधान सबाओं में टिकट फाइनल की गई है और बालाखाट विधान जिले में दो विधान सबा बईहर विधान सबा में भागण से निताम जी को टिकट दी गई है और लांजी में राजकुमार कर रहा है जी को इस सेंटरल कमीटी का जुनर्णा है वो हम लोग सब लोगों के सामने आज हम लोग नहीं देखें आपको वता दे की लांजी और बैहर जिले की ऐसी विधान सभा सीट है जहां पर भारती जंता पार्टी को पिछले दो चुनाओं में लगातार करारी सीकस्त मिल रही है इसमें बैहर एस्टी रिजर्व सीट पर जरूर भाजपा ने भगश्चिंग नेताम के मुकाबले किसी और दावेदार पर भरोसा नहीं जताया लेकिन लांजी सीट पर चेहरा बदल कर भाजपा ने नए समीकरन की तलाथ जरूर की है वैसे भी डबल मनी संकट की वजह से इस छेतर में लगातार चेहरा बदले जाने की चर्चा एसर वविदी थी इसी कलाब उठाने के लिए भाजपा ने पूरो विधायक और भाजपा नेता रमेज भटेरे की टिकट काट दी है उनकी जगह अब राजकुमार कर रहा है का नाम खोसीत कर दिया है पार्टी ने याद किया और जो विस्वास किया हम आदमी पार्टी में जाइन होने का प्रमुक कारण क्या रहा है कि मैंने जब इस्थीपादिया उसके बाद से कुछ संकीत नहीं आ रहे थे उपर से तो फिर एक था कि मुझे तैयारी करना है तो फिर कोई प्लेटफार्म होना चाहिए इस वज़े से कर लिया था लेकिन मन तो मेरा और दिल जो था भाजपाती तरब था और इधर ही लगा कि बहुत बार परिस्थितियां कुछ अलग बन जाती है उन परिस्थितियों के कारण सायद परिणाम उस प्रकार के देखने में मिलें लेकिर मुझे पूरा मिश्वास है कि जो दस्वर्फों के अदर बही हमिदान सभाज शेतर में जो विकास की गती रुग कि उस बात को लेकर के जनता जरूर भारती जनता पार्टी के साथ जोड़ना पसंद करेंगी चाहे हो राज्य की योजना हो या केंदर की योजना हो उन सब से जनता वाकिफे कि इस प्रकार से विकास को लेकर के सरकानों ने अपना जो रोल में बनाया और जिसके अधार के विकास लगातार हुला है यहां इस बात को लेकर के जनता जरूर विचार करेंगे हम जनता के पीच में जाएंगे अपने सकारात्मक कामों के अधर पे हम जनता के पीच में उनका विश्वास अरचित करेंगे